Hello guys and welcome back and आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप कैसे अपने कंप्यूटर के अंदर किसी ड्राइव का लेटर नेम कैसे चेंज कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर डी ड्राइव है, ई ड्राइव है। सो अगर आप इसका लेटर नेम चेंज करना चाहते हैं तो आप कैसे चेंज कर सकते हैं। सो गाइस, किसी भी ड्राइव का लेटर नेम चेंज करने के लिए आपने जाना है अपने कंप्यूटर पे एंड then आपने यहाँ पर माई कंप्यूटर के ऊपर राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक कर लेने के बाद आपने जाना है मैनेज में एंड मैनेज के ऊपर क्लिक कर लेने के बाद गाइज़ आपके पास ये विंडोज़ ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पर गाइज़ आपको ऑप्शन मिलता है स्टोरेज का एंड स्टोरेज के अंदर यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है डिस्क मैनेजमेंट का। तो आपने डिस्क मैनेजमेंट के ऊपर क्लिक करना है। डिस्क मैनेजमेंट के ऊपर क्लिक कर लेने के बाद गाइज़ यहाँ पर आपके जितने भी ड्राइव्स होंगे वो यहाँ पर कुछ इस तरह शो होंगे। सो, आप जिस ड्राइव का लेटर नेम चेंज करना चाहते हैं आपने उसके ऊपर क्लिक करना है लाइक दिस। उसके बाद आपने राइट क्लिक करना है एंड राइट क्लिक कर लेने के बाद आपने यहाँ पर change drive letter and paths के ऊपर क्लिक कर लेना है। इसके ऊपर क्लिक कर लेने के बाद गाइज़ यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस ड्राइव का नाम है डी। अगर आप इसको चेंज करना चाहते हैं तो आपने चेंज के ऊपर क्लिक करना है एंड क्लिक कर लेने के बाद गाइज़ आप यहाँ पर इसका लेटर नेम जो है इसको चेंज कर सकते हैं, इसको एन कर सकते हैं, एम कर सकते हैं, जो भी आप चाहते हैं। एंड चेंज कर लेने के बाद आपने सिंपली ओके के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक कर लेने के बाद आपने यहाँ से येस के ऊपर क्लिक करना है तो आपके उस ड्राइव का लेटर नेम जो है वो चेंज हो जाएगा, राइट। सो यहाँ पर मैं अपने ड्राइव का लेटर नेम चेंज नहीं कर रहा तो मैं इसको नो कर देता हूँ। लेकिन अगर आप लेटर नेम चेंज करना चाहते हैं तो आप इसी तरह लेटर नेम को चेंज कर सकते हैं। सो दैट्स इट, आप इसी तरह लेटर नेम को चेंज कर सकते हैं अपने किसी भी ड्राइव का। एंड आज की वीडियो में बस इतना ही गाइज, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.